आज की ये स्वादिष्ट, टेस्टी और स्पाइसी पोटैटो recipe बनाने के लिए हमने यहाँ पे पोटैटो लिया है। ये दो बड़े साइज़ के पोटैटो हैं, इनको ग्रेट करके हमने ले लिया है। दो बड़े चम्मच मैदा डालेंगे, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे। अब इसमें ग्रेट किया हुआ लहसुन डालेंगे, बहुत बढ़िया स्वाद आता है लहसुन का पोटैटो में। और इसमें दो मुट्ठी भर करके हरा धनिया बारीक कट करके डालेंगे, चिली फ्लेक्स डालेंगे एक चम्मच भर करके, आपको जितना स्पाइसी पसंद हो उस हिसाब से। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और इसको एक डो के रूप में तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये चिपचिपा सा लगे तो इसमें कॉर्नफ्लावर और ऐड कर लीजिए। ये सही लग रहा है तो हम कॉर्नफ्लावर और ऐड नहीं करेंगे। इसमें चिकनाहट के लिए थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और डो को चिकना करेंगे। देखिए ये डो थोड़ा सा सॉफ्ट ही रहेगा क्योंकि इसमें आलू मिक्स है, इसलिए थोड़ा सॉफ्ट रहता है। तो इस डो को अब हम सरफेस पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और यहीं पर निकाल लेंगे और चिकना करेंगे। इसके बाद में इसको दो भागों में डिवाइड कर लेंगे क्योंकि पूरा बहुत बड़ा होता है, इतना बड़ा एक साथ नहीं मिल सकता, तो फिर हमने इसको दो भागों में डिवाइड कर लिया है। अब इसको एक चपटी लोई की तरह बनाएंगे और बेलन की हेल्प से इसको बेल के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रंची पसंद है तो, तो इसको थोड़ा सा चिकना कर लीजिएगा। वैसे ही इसके ये जो रिंग्स बन के तैयार होते हैं, इतना स्पाइसी और इतना स्वादिष्ट रिंग बनता है, आलू और कॉर्नफ्लावर मिक्स, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। ये recipe बनाना बनता है फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया recipe है। चाय के साथ, सॉस के साथ बना के एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। किसी गिलास से इसको कट करेंगे रिंग्स रिंग्स का शेप देने के लिए। और ये देखिए, और अंदर से किसी बोतल का कैप ले लेंगे या कोई भी छोटी चीज़ जो उसको रिंग के शेप में कन्वर्ट करने में हेल्प करे। तो इस तरीके से अंदर वाले पार्ट में भी हम इसको लगा देंगे और ये सारे रिंग्स रेडी कर लेंगे। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। ये recipe देखने में जितनी प्यारी लगती है, खाने में भी उतनी ही प्यारी लगती है, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम तलने में एक ख़ास ध्यान रखेंगे कि इसका ऑयल जो गर्म करेंगे वो बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा लो पे भी नहीं रखना है। इसको हम मीडियम फ्लेम पर तलेंगे क्योंकि ये अंदर तक पकना बहुत ज़रूरी है। और एक बार ये रिंग पक के बाहर आते हैं ना तो फिर बस रुका नहीं जाता, मन करता है कि झट से खा ही लिया जाए। पेशेंस रखते हुए इन रिंग को पलटते हुए तलेंगे बहुत अच्छे से क्रिस्पी होने तक, अंदर तक पक जाए इतना हमको तलना है। तो फ्रेंड्स, ये पोटैटो रिंग्स आप ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए क्रिस्पी हो गए हैं। अब हम इन्हें एक एक करके बाहर निकाल लेंगे। आप इसे किसी स्टिक की हेल्प से या फिर स्पैचुला से भी निकाल सकते हैं। चिमटे की हेल्प से निकालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ऐसे करके सारे रिंग्स निकाल लेंगे। बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत ही अच्छी recipe है फ्रेंड्स ये। चाय के साथ, सॉस के साथ, जिसके साथ मन करे, मेयोनीज के साथ तो बहुत अच्छा लगता है।
तो इनको हम दूसरे बैच को भी डाल देंगे और पेशेंस रखते हुए अलटते पलटते इनको टहलाते हुए तल लेना है। सुनहरा हो जाएगा तब हम इन्हें निकाल लेंगे। सुनहरे होने का मतलब है अंदर तक पक गया हो। बस इन्हें निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे इसे और आप जिससे भी इसे खिलाएँगे बस यही पूछेगा कि कैसे बने। बहुत ही प्यारी recipe है। तो सारे रिंग्स बन के हैं तैयार। इनको जो है गार्लिक पोटैटो रिंग भी कहते हैं और इनको पोटैटो रिंग भी कहते हैं, स्पाइसी पोटैटो रिंग। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उसके अनुसार मिर्च मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये recipe एक बार ज़रूर बनाइएगा और आज की ये recipe आपको हमारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। बहुत ही क्रिस्पी recipe है, बहुत ही अच्छी recipe है, आप ज़रूर बनाइएगा। और मैं फिर मिलूंगी आपको एक नए वीडियो में एक नई recipe के साथ में। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना, बनाइएगा ज़रूर और कमेंट करके हमको बताइएगा। तो फ्रेंड्स, मैं इसका एंजॉय लेती हूँ और मैं फिर मिलूंगी आपको एक नए वीडियो में एक नई recipe के साथ में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.